चट पूजा के दिन सूरे देवता और चटी महिया की पूजा विधी विधान से की जाती है। ऐसी कई कथा मिलती है जिसमें राजा प्रियमवंद, धगवान, राम, पांडवों के अलावा दानवीर कण की कहानी का सिक्र मिलता है। तो चलिए छट के शुब अफसर पर इन कहानीों के बारे में जानते हैं। एक प्रोणारिक मान्यतव के मताबिक राजा प्रियमवंद नी संतान थे। और उस वज़े से परिशान में थे। इस समस्या को लेकर उन्होंने महरशी करशप से पात की। उस समय महरशी करशप ने पुत्थ प्राप्ति के लिए यग कराया। इस यग में बनाई गई खीर को राजा प्रियमद की पत्नी को खिलाई गई। उसके बाद उनके यहां एक पुत्र का चनम हुआ। लेकिन वह मृत पैदा हुआ। इस वियोग में राजा ने भी अपने प्राण त्याग दिये। उसी समय ब्रह्मा की मानस पुत्री देव सेना ने राजा प्रियमद से कहा कि मैं स्रिष्टी से मूल प्रवती के छटे अंच से उत्पन हुई हूँ। इसलिए मेरा नाम शटी भी है। अगर तुम मेरी पूजा करोगे और लोगों में इसका प्रचार करो। उसके बाद राजा ने शटी के दिन विधी विधान से पूजा पाट किया और उसके बाद उनके यहां पुत्र के प्राप्ती हुई। प्रोडानिक मानताओं के अनुसार छट व्रत की शुरुआत दुरौपती से मानी जाती है। दुरौपती ने पांडवों के अच्छे स्वास्ते और उनके पहतल जीवन के लिए छटी महिया का व्रत रखा था। उसके बाद पांडवों को उनका राजपाट वापस मिल गय था। हिंदु मानता के मताबिक कथा प्रचलित है कि छट पर की शुरुआत महाभारत काल से हुई थी। इस परको सबसे पहले सूरे पुत्र कड़ ने सूरे की फूजा करके शुरू किया था। कहा जाता ही कड़ भगवान सूरे के परम भगते और वो रोज खंटों तक कमर पानी में खड़े होकर सूरे को अर्ग देते थे। सूरे की क्रिपा से ही वे महान योदवर ने। आज भी छट में अर्गेदान की यही प्रमपरा प्रचलित है। उत्तर प्रदेश और खासकर बिहार में छट का विशेश मैत है। छट सिर्फ एक पर्व नहीं बलकि महा प जाता है पहली बार चैत्र में और दूसरी बार कार्टिक में। पारिवारिक सुक सुम्रिदी और मनुवांचत्वल प्रापती के लिए यह पर्व मनाया जाता है। इसे तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीज़ें इंस्टाफीट और अगर आप यह वीडियो पेस्बुक पे देख रहे हैं तो हमारा पेच फॉलो कीज़ें।